डॉक्टरों के एक छूटी सी गलती से दर्द से करा उठी लड़की टाकी के पटी खोलते ही साबने आये कैसा सच की गुस्से में आग बबुला हो गए लोग चोट पर टागा लगवा का घर लोटी लड़की दर्द से लगी चिला ले पटी खोलते ही दिखा कुछ ऐसा डॉक्टरों के भी उड़ गए खोश आफ कभी वैट जाएगा कली जा डॉक्टरों की ऐसे ही गलती से उच जाता है लोगों का विश्वास ये लड़की भी हो गई डॉक्टरों की लापरवाही का शिकार वीड़ो में समझे पूरी बात यूपी की हापड से हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है यहाँ एक 16 साल की लड़की के सिर में चोट लगी थी परजन उसे फॉरण सरकारी एस्पिदाल ले कर गए वहाँ डॉक्टरों ने कहा कि टाका लगाना होगा डॉक्टर ने चोट पर टाका लगाया और सिर में ही सुई भूल गए इसके बाल लड़की जैसे ही घर लोटी उसे तेज दर्द होने लगा वो दर्द से चिलाने लगी उसके सिर में आसहनी दर्द हो रहा था गरवालों को समस नहीं आया कि इलाज कराने के बाद अचानक दर्द इतना कैसे बढ़ गया परजन को लगा कि अर लंग रहे गए यह खबर अब शोशल मीडिया पर वाइरल है इस घटा ने राजी की स्वास्त सेवा प्रणाली पर गंभीर सवाल उठा दिया है उताप्रदेश के हापुड में एक सरकारी अस्पिताल की डॉक्टर ने चोट पर टाके लगाने के बाद 16 साल के एक लड़की के सिर में सर्जी का सुई छोड़ दे दरसाल पड़ोसियों के साथ जिड़ब की दौरान लड़की के सिर में छोट लगी थी इसके बाद सितारा को सामधाइंग स्वास्त के इंद ले जाया गया डॉक्टरों ने कहा कि उसके सिर पर टाके लगाने की जरुरत है इसके बाद डॉक्टर्स और कर्मियों ने लड़की के सिर पर पट्टी बादी और उसे घर पेज दिया प्राइविट अस्पिताल में डॉक्टर रह गए दंग गर लोटने के बाद यूफ्ती दर से चिलाने लगी इसके बाद उसके परिवार की सदस्म से एक प्राइविट अस्पिता डॉक्टर निशी में था उन्होंने कहा हम नहीं चाते कि किसी के साथ ऐसा दुबारा हो हम करवाही चाते हैं लड़की की मा ने अपने बेटी के सिर से निकाली गए सुई भी दिखाई हाप और जिले के मुख़ चिकित साधिकारी डॉक्टर सुनील त्यागी ने कहा कि उन् डॉक्टरों के दौरा की गई ऐसी लापरवाही से हमारा विश्वास खोता जा रहा है आपके शेहर में भी अगर इस तरह की कोई घट ना घटी है तो हमारे साथ जरूर शेयर कीजेगा जिससे की लोगों को इसके बारे में और भी जानकारी मिल सके आपके इस विशे में क् हमारे साथ जरूर साजा की रिए फिस्बुक पीज में नए है तो फॉलर जरूर कर लिजेए अभी के लिए कि मले इतना है